नमस्कार, राम राम सा। साथियों, एक बार फिर से आपका krishi Gyan यूट्यूब चैनल में स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि किनोवा की खेती कैसे करें, तो इनकी संपूर्ण जानकारी के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में कि इनकी बुआई कब तक कर सकते हैं और इनकी पछेती बुआई भी होती है क्या, कितना इनका प्रति बीघा का बीज डालना होता है और इनका बीज मिलता कहाँ है। तो साथियों, सबसे पहले बात करेंगे कि किनोवा खेती कब की जा सकती है और कहाँ की जा सकती है। साथियों, ये किनोवा खेती सितंबर के दूसरे सप्ताह से लेकर आप दिसंबर दूसरा सप्ताह तक इन किनोवा की अगेती और पछेती दोनों तरीके से ये खेती कर सकते हो। और ये खेती फव्वारा से भी होती है और धोरा पाली से भी की जा सकती है। और आप इसका पलेवा लगाकर भी परालू खेती कर सके हैं। और यदि आप पहले छिड़काव करके बीज का और फिर से आप ऊपर से ये फव्वारा चला सकते हो, दोनों तरीके से भी ये खेती होती है। और यदि आप अगेती खेती की है तो इनमें थोड़ा घास, बगदा, फूस, वो खरपतवार थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। लेकिन साथियों, आप दीपावली के बाद, यानी लगभग आप दीपावली के बाद में ये खेती करते हो तो इनमें घास फूस, सावणु, कचरा, बगदा, वो खरपतवार कम उगेगा, क्योंकि इसमें खरपतवार की कोई दवाई नहीं लगती है और खरपतवार साथियों हाथ से ही निकालना होता है। और ये पहली सिंचाई करने के बाद, जो ये देख रहे हो आप, पहली सिंचाई के बाद पंद्रह दिन के बाद में आप दस से पंद्रह दिन के बाद में आप ये दूसरी सिंचाई कर सकते हो। और दूसरी सिंचाई करने के बाद आप डेढ़ महीना तक बगैर सिंचाई ही इनको रख सकते हो और ये उगकर अच्छी तरह से पनप जाता है। और इनके बाद में एक या दो सिंचाई और करनी होती है और ये बड़ा हो जाता है। चार सिंचाई, लास्ट सिंचाई चार सिंचाई में। और आप ये इसकी बुआई साथियों पचहत्तर से पचहत्तर भी कर सकते हो। और पचहत्तर सिंचाई बुआई में।
ये घास कम उगता है इसमें तो इनमें खरपतवार का आराम रहता है और नहीं तो कोई इनको पशु खाएगा, नहीं कोई पक्षी खाएगा और इनमें रखवाली नाम की कोई काम भी नहीं है और पानी भी कम है। और साथ ही साथ साथियों ये भी बता दूँ कि यदि आपके ज़मीन में कम उपजाऊ है तो भी ये होता है और यदि पानी आपका थोड़ा हल्का भारी है तो भी ये होता है। और ये दो तरह से बुआई आप कर सकते हो, लेकिन आप यदि फुहारा सिंचाई से बुआई करते हो तो आपको कटाई में भी आराम रहेगा, क्योंकि कटाई है जो आप रिपर मशीन से, जो रिपर मशीन आती है, वो मशीन जैसे मूंग काटने की, गेहूँ काटने की, उन मशीन से भी आप इनकी कटाई कर सकते हो आराम से। और कटाई करने के पाँच सात दिन बाद ये सूखने के बाद में जो अपन रायड़ा यानी सरसों, मूंग, गंवार, बाजरी निकालते हैं, उसी तरह से ये थ्रेसर से आराम से अपन निकाल सकते हैं और ये सूखने के बाद आराम से निकल जाता है। अच्छा साथ ही साथ एक बात और है कि ये साथियों झड़ता नहीं है और ये थ्रेसर से आराम से निकल जाता है और इनकी उपज चार से छः कुंटल प्रति बीघा की हो जाती है। तो ये एक बिना खर्च, यानी इनमें बीज के अलावा कोई खर्चा नाम की कोई है ही नहीं, एक रुपया का भी खर्चा नहीं है, क्योंकि रासायनिक दवाई का इस पर स्प्रे नहीं होता है और नहीं ही इसमें खरपतवार दवाई का स्प्रे होता है। सिर्फ और सिर्फ चार पानी पिलाना होता है और ये चार से छः कुंटल तक प्रति बीघा हो जाता है। तो साथियों, अब बात आती है कि इनका बीज कहाँ मिलता है। तो इनका बीज आप एमपी नीमच नीमच मंडी एक ऐसी मंडी है जहाँ पे तो ये बिकता है और वहाँ पर ही इनकी वो बीज मिलता है। तो साथियों, ये आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और अधिक जानकारी के लिए हमारे krishi Gyan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। राम राम शाह। नमस्कार। जय हिंद।